अस्सलाम वालेकुम dear students, Afaq Sun series science class seven unit number nine electric current and circuits के सेकंड लेक्चर में आज हम voltage और resistance के दरमियान रिलेशनशिप को डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले voltage voltage क्या है? The current flow in a circuit due to voltage. Voltage वो ताकत है, वो रीज़न है जिसकी वजह से किसी भी सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, इलेक्ट्रॉन हरकत करते हैं। In order to understand the concept of voltage और potential difference, consider a simple example of two water tanks. अगर आप voltage को और इसके कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हैं तो आपको दो वाटर टैंक्स के मिसाल को समझना होगा। One water tank is filled with water and place on a high surface such as table. एक वाटर टैंक है जिसके अंदर पानी ज़्यादा है, वो ज़्यादा पानी से भरा हुआ है और उसको हमने थोड़ा सा ऊंचाई पर एक टेबल पर भी रख दिया है। Another empty tank is placed on the floor और एक और दूसरा टैंक है जिसको हमने ज़मीन पर फर्श पर रखा हुआ है। These tanks are connected with pipes. ये जो दो टैंक्स हैं इनको हमने एक पाइप के ज़रिए आपस में जोड़ दिया है। We can observe that water from the tank at the top will fill the tank place down on the floor. हम ये देख रहे हैं कि ये जो टैंक है जिसमें पानी की मिकदार भी ज़्यादा थी और ये टेबल के ऊपर भी रखा हुआ था, इसमें से पानी खुद ब खुद इस दूसरे टैंक की तरफ हरकत करना शुरू कर देगा और इसको भी भर देगा उस टैंक को जो कि ज़मीन पर रखा हुआ है। This is because of the difference of water level. ये क्यों हुआ है? ये पानी की मिकदार के डिफरेंस की वजह से हुआ है। यहाँ पर पानी की मिकदार ज़्यादा है, इसका लेवल ज़्यादा है, ये इस पानी की निस्बत ऊंचाई पर है, इसकी मिकदार इसके लेवल से ज़्यादा, इसका लेवल इस पानी की लेवल से ज़्यादा है, इसीलिए पानी यहाँ से यहाँ पर मूव करना शुरू कर देगा। Water will flow to the lower tank until there is no difference of water level. ये पानी उस वक्त तक इस टैंक में हरकत करता रहेगा, उस वक्त तक इस टैंक तक जाता, उस टैंक में जाता रहेगा जब तक कि दोनों टैंकों में पानी का मेयार या पानी का लेवल बराबर ना हो जाए। When both tank will reach the same level, the flow of water will stop. जैसे ही इन दोनों टैंकों में पानी की मिकदार का लेवल बराबर होगा, इसकी और इसकी पानी की सतह एक दूसरे के बराबर होगी, फ़ौरन ही इस टैंक से इस टैंक में पानी का फ्लो बंद हो जाएगा, इस टैंक से इस टैंक में पानी जाना बंद हो जाएगा। In the same way charges flow in a circuit from higher potential to lower potential. बिल्कुल इसी तरह किसी भी electric circuit के अंदर करंट फ्लो करता है, करंट ज़्यादा चार्ज वाले हिस्से से कम चार्ज वाले हिस्से की तरफ मूव करता है। Difference of potential between two points in a circuit is called potential difference और voltage. ये जो दो चीज़ों के दरमियान चार्जेस का डिफरेंस है, एक में ज़्यादा और दूसरे में कम चार्जेस का ये जो फ़र्क है, इसको हम voltage कहते हैं। Voltage क्या है? पोटेंशियल डिफरेंस है, यानी मुमकिना फ़र्क है दो चीज़ों के दरमियान, किस चीज़ का? चार्जेस का। दो चीज़ों के दरमियान मुमकिना चार्जेस का जो फ़र्क है उसको हम voltage कहते हैं। Potential difference causes the charges to flow in a circuit. ये पोटेंशियल डिफरेंस, ये जो फ़र्क है, एक हिस्से में ज़्यादा चार्जेस और दूसरे में कम चार्जेस, यही वजह बनता है किसी भी सर्किट में चार्जेस के बहाव का। The unit of voltage is volt. किसी भी जगह पर अगर हम voltage को मेजर कर रहे हैं तो उसके लिए बुनियादी, उसके लिए इकाई क्या है? वोल्ट। जिस तरह वज़न को नापने की इकाई किलोग्राम है, इसी तरह voltage को नापने की इकाई वोल्ट है। मेजरमेंट ऑफ voltage, हम voltage को मेजर कैसे करते हैं, हम इसको नापते कैसे हैं? Volt meter is a device use to measure the voltage. Voltage को नापने के लिए जो आला हम इस्तेमाल करते हैं उसको वोल्ट मीटर कहते हैं। It is connected parallel to circuit because the volt meter remains the same in a parallel circuit. Volt meter को हम किसी भी parallel circuit में अटैच करते हैं क्योंकि parallel circuit के अंदर ये वोल्ट मीटर हमेशा एक ही जैसी रीडिंग देता है, बराबर रहता है, दोनों मुतवाज़ी रहता है, इसीलिए इसके अंदर रीडिंग में कोई फ़र्क नहीं आता। Resistance क्या है? Resistance voltage का ऑपोजिट है। मतलब ये कि किसी भी सर्किट के अंदर इलेक्ट्रिक चार्जेस को, इलेक्ट्रॉन के बहाव को रोक देने वाली चीज़ resistance है। अगर एक तार है, उसके अंदर कोई ऐसी रुकावट जो कि electric current को बहने ना दे, चलने ना दे, तो वो उस चीज़ को हम resistance कहते हैं। Resistance is the opposition to the flow of charge in a circuit. किसी भी सर्किट के अंदर जो चार्ज बह रहा है उसको रोकने वाली या उसको कम करने वाली चीज़ resistance है। In a conductor free electrons collide with one another. किसी भी कंडक्टर के अंदर हमेशा फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं। एक ऐसी धात के अंदर जिसमें से बिजली का करंट गुजर सकता है या गुजर रहा है, उसमें हमेशा कुछ मिकदार में फ्री फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं। ये जो फ्री फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये आपस में एक दूसरे से टकराते हैं। आपस में एक दूसरे से टकराने के बाद ये आने वाले करंट के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके रास्ते को रोक देते हैं। Due to this collision there is a hindrance to the flow of electron electric current. इस इनके आपस में एक दूसरे से मिलने से एक रुकावट बन जाती है। ये रुकावट पीछे से जो बिजली के करंट के साथ जो इलेक्ट्रॉन बह कर आ रहे हैं उनके रास्ते को रोक देती है। This hindrance is called resistance. ये जो रुकावट बनी है आने वाले इलेक्ट्रॉनों के लिए, इसको हम कहते हैं resistance. The unit of resistance is ohm. किसी भी जगह पर किसी भी कंडक्टर के अंदर इस resistance को नापने के लिए जो इकाई है वो ओम है। It is denoted by this symbol. Ohm को हम इस सिंबल से जाहिर करते हैं। Resistance depends on the length and thickness of wire. किसी भी कंडक्टर के अंदर कितनी resistance होगी ये डिपेंड करता है कि उस वायर की, उस तार की लंबाई कितनी है और उसकी मोटाई कितनी है। An ohm meter is a device use to measure the resistance. Resistance को नापने के लिए हम ओम मीटर आले को इस्तेमाल करते हैं। A resistance, a resistor is used in electric circuit to limit the amount of current that flow in a circuit. हम एक रजिस्टर को उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जब हमें किसी भी electric circuit के अंदर बिजली के बहाव की मिकदार को रोकना हो। अगर हमें ये डर हो कि कहीं पर भी बिजली की मिकदार ज़्यादा हो जाएगी, वोल्ट ज़्यादा हो जाएंगे या बिजली बहुत तेज़ी से आने का ख़तरा हो, तो उस सूरत में हम रजिस्टर्स को अप्लाई करते हैं ताकि अगर बिजली का बहाव ज़्यादा आए तो ये रजिस्टर उस बिजली के बहाव को कम कर दे या रोक दे। Relationship between voltage and resistance. Resistance और voltage के दरमियान क्या ताल्लुक है? Voltage current का बहाव है, इलेक्ट्रॉनों के बहाव है, जबकि resistance इस बहाव को रोकने वाली चीज़ है। दोनों एक दूसरे के अपोजिट बातें हैं।
We know that current flow in a circuit due to voltage. हमें ये पता है कि किसी भी सर्किट के अंदर जो बिजली का बहाव है, करंट है, वो voltage की वजह से होता है। पोटेंशियल डिफरेंस यानी voltage इस बहाव की वजह बनता है। If there is a high voltage, more current will flow in a circuit and vice versa. जितना ज़्यादा voltage होगा उतना ही ज़्यादा करंट किसी भी सर्किट के अंदर बहेगा। But while the current passes through a circuit it faces some resistance. लेकिन जैसे ही कि जब किसी सर्किट में से किसी भी रास्ते पर से कोई भी करंट गुजरता है तो उस वक्त उस सर्किट के अंदर कुछ रेजिस्टेंस भी मौजूद होती है। कुछ ना कुछ ऐसे ज़रात मौजूद होते हैं जो इस करंट के बहने को रोकने की पूरी कोशिश करते हैं। The the flow of current decreases because of this resistance. इस रेजिस्टेंस की वजह से ये जो रुकावटें हैं जो इस करंट को नहीं गुजरने देती, उसकी वजह से करंट की मिकदार कम हो जाती है, इसका बहाव कम हो जाता है। Relationships can be explained by using a mathematical equation. रियाजी की एक इक्वेशन की मदद से हम इस ताल्लुक को समझने की कोशिश करते हैं। Resistance is equal to voltage divided by current, यानी resistance voltage के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर हम resistance बढ़ाएंगे तो हमारी हमें voltage भी बढ़ाने पड़ेंगे। अगर resistance कम होगी तो voltage भी कम इस्तेमाल होंगे। यानी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है कि अगर आपकी सड़क बिल्कुल स्मूथ है तो बआसानी आप उस सड़क पर से गुजर सकते हैं, आपको कम ताकत लगाने की ज़रूरत है। लेकिन अगर सड़क पर खड्डे हैं या सड़क ऊंची नीची है, गैर हमवार है, तो उस सूरत में आपकी गाड़ी को ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है उस सड़क से गुजरने के लिए। तो बिल्कुल इसी तरह अगर किसी तार में रेजिस्टेंस ज़्यादा है, किसी वायर, कोई वायर ऐसी है जो ज़्यादा रेजिस्टेंस देती है, जिसके अंदर रुकावट ज़्यादा होती है, तो उस सूरत में बिजली के ज़्यादा voltage इस्तेमाल होते हैं। अगर resistance कम हो, एक अच्छी तार हो, अच्छी क्वालिटी की तार हो, उसमें कम से कम फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हों, तो उस सूरत में कम से कम voltage इस्तेमाल होंगे, उस सूरत में बिजली का इस्तेमाल भी कम होगा। Resistance और electric current का आपस में अपोजिट प्रोपोर्शनल है, यानी अगर आपकी resistance ज़्यादा है तो करंट कम आएगा, अगर resistance कम है तो करंट ज़्यादा होगा। दोनों का आपस में अपोजिट ताल्लुक है, जबकि voltage और resistance का आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर resistance ज़्यादा है तो voltage भी ज़्यादा है, ज़्यादा resistance होगी उतनी ही ज़्यादा voltage की ज़रूरत होगी, उतनी ही ज़्यादा बिजली के करंट की ज़रूरत होगी। This equation R, V and I are resistance, voltage and current respectively. इस इक्वेशन में आर resistance को ज़ाहिर कर रहा है, we voltage को और I current को ज़ाहिर कर रहा है। This equation is called Ohm's law. ये जो इक्वेशन है इसको ओम्स लॉ कहा जाता है।